नमस्कार दोस्तों मैं रुकमती वर्थे वुपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल रुपा ग्रीन गाडन में उम्मित करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे जो लोग मेरा वीडियो पहली वार देख रहे हैं वो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सांती सांत बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको तो दोस्तो हाजिर हूँ में एक नया वीडियो नया टोपिक लेकर और दोस्तो आज की वीडियो का टोपिक है कि इस समय हमें गुल्दावदी प्लांट पर क्या करना चाहिए और क्या हमें उसकी पिंचिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए दोस्तो आज सारा कुछ में इस वीडियो में बताऊंगी और आप लोगों को जानकारी दूंगी तो वीडियो में बने रहे लास्ट तक के और पूरा वीडियो मेरा वाच कीजेगा तो चलिए दोस्तो हम वीडियो की शुरुआत करते हैं और दोस्तो ये समय ऐसा है कि नर्सरी से हम अपने विंटर सीजन के पौद भी ला सकते हैं और प्लांट भी ला सकते हैं और अभी भी समय है हमारे पास में विंटर सीजन के सीड ग्रो करने के दोस्तों अभी आप सीडलिंग भी कर सकते हैं और नर्शरी से आप अपने विंटर सीजन के प्लांट भी ला सकते हैं तो दोस्तों इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगी कि कुण कुण से हमें अभी प्लांट लाना चाहिए और दूसरी बात दोस्तों इस समय आप अपने सारे प्लांटों को फटिलाजर दीजिए दोस्तों जो विंटर सीजन के प्लांट है उन्हीं में जिसमें सर्दियों में फूल आते हैं उन्हीं में आप फटिलाजर कीजिएगा और जो प्लांट हमारे डॉर्मेंसी में चले गए जो सो गए हैं जो गर्मियों में होते हैं उनमें आप फटिला जर ना दीजिए और उनको भी एक जगे सेफ करके रखिएगा और ऐसी जगे में रखिए जहां पर उनको भी धूप मिलती रहे थोड़ी थोड़ी सी तो ऐसी जगा में रखिए तो चलिए दोस्तों अब हम आप से तो यह देखिए दोस्तों यह है हमारे गुलदाओदी के प्लांट दोस्तों तो इस समय आप इन प्लांटों में क्या कीजेगा तो सबसे पहले तो दोस्तों आप इन में फंजी साइट का स्प्रे कीजेगा क्योंकि दोस्तों इस समय इसमें कीड़े लगने का बहुत डर होता है क्योंकि जब सर्दियों का मौसम आता है तो साथ में साथ कीड़ों की बाहर भी लेखे आता हर प्लांट में कीड़े लगने का ये समय होता है क्लाइमेट चेंज होता है दोस्तों और गुल्डावदी तो ऐसा प्लांट है कि इसमें अक्सर कीड़े होते हैं दोस्तो तो हमें समय समय पर इसमें फंजी साइट का स्प्रे करना चाहिए इस मेरे इसमें भी थोड़े थोड़े से लग गए वैसे मैं इसमें भी स्प्रे किया था एक बारी किया था अब मैं आज दूसरी बार कर रहे हूं तो मैं वीडियो बना रहे हूं और ये देखिए वाइट व लग जाती है पत्तियां तो दोस्तो इस समय आप इसमें फंजिसाइट का इस्प्रे जरूर कीजिए मैंने भी किया है ये देखिए ये वाला है दोस्तो और ये इस बहुती जल्दी कीड़े मर जाते हैं ये मेरी टंकी में घोला है क्योंकि मैं सारे प्लांटों पर डालने वाल है तो भी आप डाल सकते हैं और अगर केड़े लगे हैं तो भी आप डाल सकते हैं तो गुल्दादी में पहला काम तो यही करना है दोस्तो उसके बाद में आप उसके बाद में दोस्तो ये देखिए ये सरसोखली है और ये मैंने पानी में घोल दिया था और कम से कम इसको च ठंड़क हो जाती है दोस्तो इसमें और बहुत ही अच्छा फटिलाजर बन जाता है और जितने जादा दिन तक हम इसको गलाके रखेंगे दोस्तो इसकी जो इसमेल है वो भी खतम हो जाती है और इसकी जो गर्माट होती है वो भी खतम हो जाती है और बहुत ही अच्छा बैतर दिन फटिलाजर तयार हो जाता तो दोस्तो इसको डिलिट करके डालना चाहिए तो यह मोसम में बहुत ही जरूरी है गुलदावदी के लिए तो यह देखिए दोस्तों यह एकदम पतला पानी जैसे हमने बना लिया और इसको डिलिट कर लिया मतलब एक भाग हमने हमारा सकते हैं दोस्तों और आप अपने प्लांटों को अगर आपका प्लांट फैला नहीं है अगर आप गुडाई कर सकते हैं तो आप थोड़ा थोड़ा सा ऐसे दूर दूर से किनारी किनारी से आजपास से ऐसी गुडाई कर सकते हैं और अगर आपका प्लांट एकदम बुशी लूप में है तो आप इस समय गुड़ाई ना कीजेगा बस आप क्या कीजेगा थोड़ा सा ऐसे तिर्चे से हटा के इस प्रकार ऐसे हटा के हमारे प्लांट को ऐसे दूर करके और इसमें फटिलाजर आप डाल सकते हैं ऐसे क्योंकि दोस्तों गुड़ाई करेंगे और क्योंकि दोस्तों अब हमारे इन प्लांटों में फूल देने का समय आ गया है अब वो तो दोस्तों ऐसा है कि किसी ने पहले कटिंग लगाई है तो पहले फ्लावरिंग पे हो जाता है किसी ने बाद में कटिंग लगाई है तो बाद में फ्लावरिंग पे आएगा वो समय के अनुसार है लेकिन ये समय भूत ही अच्चा है क्योंकि हमारे अब e जनवरी तख के जनवरी फरवरी तख के हमारा जो इसमें फ्लाविंग का सीजन शुरू हो जारेगा और कलियां भी बनने लगे गी दोस्तों मेरे इस में तो कलियां नहीं बन रही अभी क्योंकि शायद मेर लेट हो गई है अगर आपके इसमें कलियां बनने लगए लगए तो जल्दी फूल आ जाएंगे और दूसरा भी से यह है दोस्तों की जो मैंने कहा था कि इसमें क्या अभी पिंचिंग करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए दोस्तो अब पिंचिंग करने का बिलकुल समय नहीं है क्योंकि अगर अब हमने पिंचिंग की दोस्तो तो हमारे जो प्लांट है उसमें कलियां बहुत काफी समय लग जाएगा और हो सकता है कि सर्दियां भी निकल जाए फिर हमारे इसमें फूल बने ना बने कभी कभी ऐसा भी हो जाता है तो दोस्तो अब पिंचिंग बिलकुल ना कीजेगा अब इसमें फटिलाजर हर 15 दिन के 15 दिन इसमें सरसो खली का फटिलाजर दीजिए तो हमारा प्लांट में बहुत ही सारे फूल आएंगे और बहुत ही जल्दी फूल और बड़े-बड़े साइज में आएंगे क्योंकि अब सर्दियां भी काफी हद तक हो गई दोस्तों बहुत सर्दी लगने लगी रात का क्लाइमेट भी इतना ठंडा होने लगा और दिन सुबह भी सर्दी लगने लगी तो दोस्तों इस समय की दबा बहुत ही जरूर है इसमें हर आप 20 दिन में 25 दिन में या एक मेने के अंतराल में तो जरूर से जरूर डाल लिएगा जब ही आपके प्लांट स्वस्त रहेंगे दोस्तों नहीं तो इसमें बहुत ही जल्दी जल्दी कीड़े की अटेक होती है पिछले साल मेरे बहुत स और मेरी चेनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा धन्यवाद बाई बाई